ये आप देखिएगा, ये सरयू में नहाए, अपने घर में नहाए, नाली में नहाए, हमके कोनो प्रॉब्लम नहीं बा। हमरे राम अवतरण बड़ा दुखद रहा।
जन्मदिन पर कहा कि
Mayawati जी, बहन जी, मैं आपका बड़ा आदर करता रहा। Mayawati जी, आप अपने ही समाज का वोट लेती रही, उस उन्होंने आपको इतनी बड़े रानी की तरह, आप बड़े बड़े महलों में रहती ना। अरे ये लोग गले में घंटी बना के सब लोग जाएंगे, अब अब सब लोग तिलक लगाएंगे, अब देखेगा, अब सब में हिंदू जागेगा। वक्त पे ये छोटी ओछी राजनीति करके कांग्रेस की आप दुर्दशा, दुर्दशा देखें, सिमट गई है। और यही, यही अच्छे कर्म के साथ प्रधानमंत्री मोदी जी 400 पार आ रहे हैं। आप ये देखिएगा, ये आप देखिएगा, ये सरयू में नहाए, अपने घर में नहाए, नाली में नहाए, हमके कोनो प्रॉब्लम नहीं बा। हमरे राम अवतरण, हम मोदी जी के लिए धन्यवाद देव, डबल इंजन के सरकार के योगी महाराज जी के धन्यवाद देव, समस्त भारतीय जनता पार्टी और जितने कार सेवक लगे थे, जितनों की मृत्यु होगी, आज सबके जीवन को, उनकी आत्माओं को मोक्ष की प्राप्ति होगी। जो ये दृश्य जीवित मोक्ष नहीं देख पाए, जो हम लोग देखने 22 जनवरी को जा रहे हैं, सभी सनातनी पूरे विश्व के सबको साधुवाद। और ऐसी सोच और ऐसी ओछी सोच वाली राजनीति को मा-, यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी ने ध्वस्त कर दिया।
लेकिन उनका कहना है जो स्नान किए हैं, जो सियासत गर्म हुई है, उसी को ठंडा करने के लिए स्नान किए हैं।
नहीं नहीं, वो देखा, ये सब इनकी, इनकी राजनीति की सोच ही नहीं रही है। अब देश ये बहुत विराट हो गया, अब इन लोगों पर बोलकर हम इन सब चीजों में हवा नहीं देना चाहते। इस वक्त देश राममय माहौल में है और देश पॉजिटिव सोच में है, इसमें हम कोई नेगेटिविटी वाली बातें न इन लोगों की बातों को उभार के भी अपने स्वयं में भी नेगेटिविटी नहीं लाना चाहते।
Mayawati जी ने कल अपने जन्मदिन पर कहा कि
बड़ा दुखद रहा। Mayawati जी, बहन जी, मैं आपका बड़ा आदर करता रहा। Mayawati जी, आप अपने ही समाज का वोट लेती रही, उस उन्होंने आपको इतनी बड़े रानी की तरह, आप बड़े बड़े महलों में रहती ना, जहां तक हमको पता है, लेकिन आप गरीबों के लिए, अपने समाज के लोगों के लिए कहा, ये अनाज आपके समाज के लोगों के लिए, जो आपके वोटर हैं Mayawati जी, उनको जाता है। कोरोना में जिनके माता पिता की डेथ हो गई कमाने वालों की, यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी ने तब सोचा कि वो परिवार कैसे जिंदा रहेगा। 140 करोड़ की आबादी, तब 81 करोड़ के लिए उन्होंने तय किया अनाज देना, 5 साल और मुफ्त में देंगे, ताकि वो कोरोना काल से आपको नहीं पता जिनके परिवार में मृत्यु हुई कमाने वालों की, वो लोग कैसे जिएंगे। वहां अनाज जा रहा है। Mayawati जी, सरकार अपने बल पर, मोदी जी अपने बल पे कर रहे हैं, देश विकास भी कर रहा है, देश गरीबों का अनाज भी बांट रहा है, आ, प्रधानमंत्री आवास भी बन रहा है, सड़कें भी बन रही, बिजली भी है, व्यवस्था भी है, कानूनन भी हम लोग स्ट्रांग हो रहे हैं, हमारी फौज भी स्ट्रांग हो रही है। ये मोदी जी का जिगरा है, ये 56 इंच है। आप क्या जानेंगे, आप, आप, आप खाली राजनीति वाले दो शब्द बोल के आप हेडलाइन ले रही हैं, लेकिन दुखद है, आप ही के समाज को जा रहा था, ये गरीबों का अनाज जा रहा है जिनके परिवार की मृत्यु कोरोना काल में हुई, कमाने वाले जब चले गए, तब मोदी जी ने सोचा उनको मुफ्त में अनाज देना। यह अनाज इसलिए बट रहा है, न कि वोट के लिए बंटता है।
ऐसा माना जा रहा है कि सभी पार्टियां अब राम का सहारा ले रही हैं।
बस अब रहा है।
दिल्ली में जो है अब आम आदमी पार्टी भी हर महीने में पहले मंगलवार को जो है सुंदर पार्क और हनुमान चालीसा का।
अरे ये लोग गले में घंटी बना के सब लोग जाएंगे, अब अब सब लोग तिलक लगाएंगे, अब देखेगा, अब सब में हिंदू जागेगा।